हेलो दोस्तों वेलकम बैक टू मैं चैनल कैसे हैं आप सभी आशा करते हूं आप सभी अच्छे होंगे दोस्तों आज की इस वीडियो में आप सभी क्लिक हुझा जैसे अमेजिंग टिप्स और ट्रिक्स लेकर आई हूँ जो की मेरे तो काफी काम आते हैं और उम्मीद करते हू लसुन प्यारWhen अध्रक हर चीज चीज कूटते है और जब हम सारी चीजों को इसमे、 में वह जाती है, जिसको निकानना बेना को करना यह हैं एक निउस्पेपर का टुकड़ा लेना है इस तरह की से आपने फूरकर और इसको अब आपने क्वाणिये करना है कि उल्टा करके रात भर के सब्सक्राइब करना है इसी किसाथ का वो होता है इसमें भी आपने न्यूस पेपर को अच्छे से रैप कर देना है और जब आप इससे रैप कर देंगे ना तो इससे सच मानी है जितनी भी स्मैल होगी जितनी भी बैड स्मैल जो खलवटे में रह जाती है अगर आप इसको रात भर के लिए छोड़ देते हैं और सुब हम देख लेते हैं दोस्तों कैसरोल एक ऐसी चीज़ जो हम सभी अपने घर में यूज़ करते हैं और काफी सारे लोंगते इसमें दाल चावल सबजी रोटी पापड़ अचार हर चीज इसमें रखते हैं और इन सारी चीज़ों को रखने के बाद ना क्या होता है कि यह जो कै आज में आपको एक बहुत ही बड़िया तरीका बताने जारी हैं जिससे आपके कैसरोल में जितनी भी स्मेल है ना वो सच्पानी बिल्कुल दूर हो जाएगी और आपको ज्यादर मेहनत करने की भी जुरूरत नहीं पड़ेगी तो इस कैसरोल के स्मेल को दूर करने के लिए आपने यहां पर यूज करना है माचिस लेनी है माचिस की कुछ तीलिया आपने निकाल लेनी है कम से कम 5-6 तीलिया आप निकाल लेजेगा इसके बाद आपने यह जो माचिस स्टिक है जो माचिस से इसको आपने जला देना है जलाने के बाद आपने कैसरोल के अंदर डाल द मेख इसके ना आपने अदर खूद के अधा रेता एक वह जो आप निकाल लेनी है और ईसमेल आपके डूर में मजी दूंर की जड़ाओं ईसके दुमिर करते हैं अधश्य दोस्तों आप मेरी वीडियो को दुनिया के किस कोने से देख रहे हैं मुझे comment करके जरूर बताएगा ताकि मुझे ये भी पता लग सकी कि मेरी वीडियो दुनिया के किस किस कोने में देखी जा रही है और अगर दोस्तों आपका कोई भी question है कोई भी query है तो आप मुझे वो भी पूछ सकते हैं मैं पूरी कोशिश करूँगे आपके सारी query को solve करने का तो चली फिर दोस्तों नेक्स useful tip को देखते हैं तो इसलिए दोस्तों हमें कुछ ऐसे बातों का ध्यान रखना चाहिए जिससे जो हमारा fridge है वो ज्यादा electricity consume ना करें तो इसलिए दोस्तों आज में आपको ऐसा पाई बताने जारी हूँ जिससे कि आप अपने घर में धेरो बिजली की budget कर पाएंगे तो यहाँ पर दोस्तों आपने एक बात notice करी हूँ कि जब भी हम fridge में कोई भी चीज रखते हैं जैसे आइस जमाने के लिए रखते हैं कोई भी बरतन रखते हैं तो वो नीचे चिपक जाती है दोस्तों क्या होता है ने कि अगर यहाँ बरव जमी रहेगी फ्रीजर के अंदर तो हमें बार बार अपने फ्रीज को डिफ्रॉस्ट करना पड़ता है जिससे बहुत ज़्यादा electricity कंजूम होती है अगली टिप यहाँ पर मेरी होने वाली है इन धागों को लेकर धागे तो हम सभी अपने घर में यूज करते हैं लेकिन जब भी हम छोटी सुई में धागा डालते हैं तो इसमें हमें थोड़ी से परिशानी फेस करनी पड़ती है आसानी से यह जो धागा है छोटी सुई मे भी धागे असानी से आप डाल पाएंगी तो इसके लिए यहां पर आपने लेना है नेल कटर और नेल कटर से आज हम छोटी सुई में धागा डालेंगे और इसी के साथ आपने यहां पर ले लेना है फूल जाडू और फूल जाडू का आपने यहां पर एक बाल यहां पर निक करना है यह जो बाल है आपने जाडू का इसके ऊपर रखना है और इसके बाद आपने इसमे टेप लगा देना है लेकिए जिस तरीके से मैं आपको यहां पर करके दिखा रही हूं सिम इसी तरीके से आपने हैं अच्छे से इसमे टेप लगा देना है तो यहां पर देखे हमार इसको अंदर डाल देना है और इसके बाद आपने धागा लेना है और धागे को आपने यह जो बाल है जाडू का जो कि हमने यू शेप का मोड़ा हुआ है इसके अंदर आपने धागे को डाल की खीच देना है और इससे जो धागा है सुई में बहुत आसानी से अंदर चला जा तो हैना दोस्तों बहुती कमाल की ट्रिक तो दोस्तों इस ट्रिक को आप भी फॉलो करके बहुत आसान तरीके से अपनी सूई में धागा डाल चकते हैं और इस नेल कटर को आप इसी तरीकी से बना के रख दीजिए और आपको जब भी यूज़ करना होगा अप इसको अगर पसंद आई है तो लाइक शेर जरूर कर देज़ेगा और चैनल पर अगर आप मेरे पहली बार आएं तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लेज़ेगा तो चलिए फिर दोस्तों अपमें मिलती हूं आपसे नेक्स वीडियो में तो तब तक लिए टेक केर एंड आपने वाद